तो इस बार हरदा चुनाव लड़ेंगे या लड़ाएंगे?
देखिए, दोनों काम करूंगा, लड़ूंगा भी, लड़ाऊंगा भी और जिताऊंगा भी। तो हरिद्वार से बियॉन्ड कैसे सोच सकता हूँ? तो हरिद्वार से बियॉन्ड कैसे सोच सकता हूँ? तो हरिद्वार से बियॉन्ड कैसे सोच सकता हूँ?
उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस के प्रभावशाली नेता हरीश रावत कहां से चुनाव लड़ने जा रहे हैं? हरीश रावत ने अपना कर्म स्थली किस विधानसभा क्षेत्र को बनाने की तैयारी की है? एक इंटरव्यू में हरीश रावत ने संकेत दिए हैं कि वो कहां से चुनाव लड़ सकते हैं। हम आज इसी पर बात कर रहे हैं, लेकिन मेरा आप तमाम सम्मानित दर्शकों से अनुरोध है कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिए और अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, इसे शेयर भी कीजिए। नमस्कार, मैं हूं Manmohan Bhatt. uttarakhandcongress के वरिष्ठ नेता और चुनाव संचालन समिति की कमान संभाल रहे हरीश रावत चुनाव लड़ने जा रहे हैं। विधानसभा चुनाव की तैयारियों में तमाम वो नेता जुटे हुए हैं जो अगला विधानसभा चुनाव लड़ना चाहते हैं। पार्टी के कार्यकर्ता भी मोटिवेट होते हुए धीरे-धीरे नजर आ रहे हैं। तमाम नेताओं पर नजरें टिकी हुई है उत्तराखंड की जनता की कि उनके नेता चुनाव कहां से लड़ेंगे। हम आज बात कर रहे हैं हरीश रावत की। वही हरीश रावत जिन्होंने उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पद की हैसियत से 2014 से 2017 तक काम किया। उन्हीं हरीश रावत की हम बात कर रहे हैं जो हरिद्वार संसदीय सीट का प्रतिनिधित्व करके मनमोहन सिंह सरकार के कैबिनेट मंत्री के रूप में काम कर चुके हैं। हरीश रावत पहाड़ की बात करने वाले नेता हैं, लेकिन हरीश रावत जो संकेत देते हैं वो कई बार समझने थोड़े से भारी पड़ जाते हैं। हरीश रावत ने एक इंटरव्यू में कहा कि वो चुनाव लड़ सकते हैं और कहां से वो चुनाव लड़ सकते हैं ये उन्होंने संकेत दिए हैं। आप सुनिए खुद हरीश रावत ने क्या कहा है।
लेकिन एक सवाल और हरीश जी हम आपसे करते हैं कि आप चुनाव कहां से लड़ेंगे, तब आप इसका जवाब नहीं देते। तो अब ये बताइए, इस कर्म भूमि से चुनाव लड़ेंगे?
मेरे जो आलोचक हैं विरोध पक्ष के लोग, वो मुझको हरिद्वारी लाल कह रहे हैं।
जी, जी, <laughs> जी,
तो, तो जब मैं हरिद्वारी लाल हूँ तो हरिद्वार से बियॉन्ड कैसे सोच सकता हूँ?
जी, जी,
तो हरिद्वार से बियॉन्ड कैसे सोच सकता हूँ?
जी,
तो हरिद्वार से बियॉन्ड कैसे सोच सकता हूँ?
हरीश रावत ये संकेत देते हैं कि हरिद्वार उनकी कर्म स्थली रही है और हरीश रावत ने जब इंटरव्यू दिया तो उस समय एंकर ने कहा कि ये आपकी कर्म स्थली रही थी, तो हरीश रावत ने उनको इंटरप्ट करते हुए कहा कि ये मेरी अभी भी कर्म स्थली है।
हरिद्वार इनकी कर्म भूमि भी रही है
करना चाहता हूँ। ये मेरी कर्मभूमि रही है नहीं, बल्कि कर्मभूमि है भी। करना चाहता हूँ। ये मेरी कर्मभूमि रही है नहीं, बल्कि कर्मभूमि है भी।
हरीश रावत 2017 का विधानसभा चुनाव दो जगह से लड़े थे। दोनों ही जगह उत्तराखंड के मैदानी क्षेत्रों से आती है। एक विधानसभा सीट थी किच्छा, जो उधम सिंह नगर से आती है, और दूसरी विधानसभा सीट थी हरिद्वार की ग्रामीण विधानसभा क्षेत्र। दोनों ही मैदानी सीटों पर हालांकि हरीश रावत को हार का मुंह देखना पड़ा था, लेकिन इस बात का आज के चुनाव से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि हार और जीत राजनीति का एक बड़ा महत्वपूर्ण हिस्सा होता है। और हरीश रावत 2009 में इसी हरिद्वार संसदीय क्षेत्र से बड़े मार्जिन से चुनाव जीतकर संसद में पहुंच चुके हैं। इंटरव्यू में उनसे एक बार फिर पूछने की कोशिश कई एंकर्स ने मिलकर की कि वो कहां से चुनाव लड़ेंगे, इसका खुलासा हरीश रावत करे, लेकिन हरीश रावत ने अपने पूरे पत्ते नहीं खोले। एक बार आप भी सुनिए कि हरीश रावत ने जवाब में क्या कहा।
तो इस बार हरदा चुनाव लड़ेंगे या लड़ाएंगे?
देखिए, दोनों काम करूंगा, लड़ूंगा भी, लड़ाऊंगा भी और जिताऊंगा भी।
तो इस बार हरदा चुनाव लड़ेंगे या लड़ाएंगे?
देखिए, दोनों काम करूंगा, लड़ूंगा भी, लड़ाऊंगा भी और जिताऊंगा भी।
तो इस बार हरदा चुनाव लड़ेंगे या लड़ाएंगे?
देखिए, दोनों काम करूंगा, लड़ूंगा भी, लड़ाऊंगा भी और जिताऊंगा भी।
वैसे तो किसी भी नेता के मन की बात को समझना कोई आसान नहीं होता। नेता कहते कुछ हैं और उनके मन के भीतर होता कुछ है, इसको ही राजनीति कहा जाता है। अगर अपने सारे पत्ते आप खोल देते हैं तो सामने वाला उसके हिसाब से ही रणनीति तैयार करता है, इसलिए बहुत सारी बातों को गोपनीय रखा जाता है। हरीश रावत पहाड़ की राजनीति भी करते आ रहे हैं। उन्होंने हाल ही में एक स्टेटमेंट दिया था कि अगर उनको मुख्यमंत्री बनने का मौका मिला तो वो उत्तराखंड की राजधानी देहरादून से शिफ्ट करके ढाई तीन वर्ष में ही गैरसैंण ले जाएंगे। और दूसरी तरफ हरीश रावत ने जो स्टेटमेंट दिया है उसमें वो पहाड़ से चुनाव लड़ने की बात ही नहीं कह रहे हैं, वो इशारा कर रहे हैं कि हरिद्वार उनकी कर्म स्थली है और यहां से वो चुनाव लड़ सकते हैं, ऐसा उनके विरोधी कहते हैं। ये बात हरीश रावत कह रहे हैं, लेकिन हरीश रावत ने ये नहीं बताया कि वो विधानसभा चुनाव कहां से लड़ने जा रहे हैं। हरीश रावत हो सकता है कि पहाड़ के क्षेत्र की राजनीति करें तो जरूर, लेकिन चुनाव लड़ने की हिम्मत पहाड़ से भी वो नहीं दिखा पा रहे हैं। इसलिए उनका मन हो सकता है कि हरिद्वार में एक बार फिर से आकर टिक जाए।
वैसे हरीश रावत मैदान हो या पहाड़, सब जगह लगातार दौरे कर रहे हैं। पहाड़ में दौरे करना थोड़ा सा ज्यादा मुश्किल होता है वहां के विषम भौगोलिक परिस्थितियों को देखते हुए, इसलिए इस बात की संभावनाएं भी जताई जा रही हैं कि अगर हरीश रावत चुनाव मैदान में उतरेंगे तो मैदान की या तराई की किसी सीट से ही वो चुनाव मैदान में उतरेंगे। हरीश रावत अपने इंटरव्यू में साफ कहते हैं कि वो चुनाव लड़ेंगे भी और चुनाव लड़वाएंगे भी, यानी इशारा तो उन्होंने कर दिया है कि वो चुनाव लड़ेंगे, लेकिन वो कहां से चुनाव लड़ेंगे इस पर पत्ते खुलना अभी बाकी है। देखना होगा कि आने वाले कुछ दिनों में किस तरीके से ये ऐलान हो पाता है कि कौन सा नेता कहां से चुनाव लड़ता है। ये देखना बहुत दिलचस्प होगा और ये देखना उससे भी ज्यादा दिलचस्प होगा कि पहाड़ की राजनीति करने वाले, पहाड़ के मुद्दों को पकड़कर सरकार को कटघरे में खड़ा करने वाले नेता आखिर अपना चुनावी समर कहां बनाते हैं। दोस्तों, आज की इस विशेष रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। अगली रिपोर्ट में आपसे मैं एक बार फिर मुलाकात करूंगा, लेकिन आप सभी सम्मानित दर्शकों से मेरा अनुरोध यह है कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिए और अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, इसे शेयर कीजिए और इस पर अपनी टिप्पणी भी जरूर कीजिए। अगली रिपोर्ट में मैं आपसे एक बार फिर मुलाकात करूंगा, तब तक के लिए नमस्कार।
तो हरिद्वार से बियॉन्ड कैसे सोच सकता हूँ?
लेकिन एक सवाल हरीश जी हम आपसे करते हैं कि आप चुनाव कहां से लड़ेंगे, तब आप इसका जवाब नहीं देते। तो अब ये बताइए, इस कर्म भूमि से चुनाव लड़ेंगे?
मेरे जो आलोचक हैं विरोध पक्ष के लोग, वो मुझको हरिद्वारी लाल कह रहे हैं।
जी, जी, <laughs> जी,
तो तो जब मैं हरिद्वारी लाल हूँ तो हरिद्वार से बियॉन्ड कैसे सोच सकता हूँ? तो हरिद्वार से बियॉन्ड कैसे सोच सकता हूँ? तो हरिद्वार से बियॉन्ड कैसे सोच सकता हूँ?